नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Daily Study में। इस वीडियो में कृषि एवं पशुपालन से संबंधित मोस्ट इंपोर्टेंट 100 क्वेश्चंस कराने वाला हूं। ये सभी क्वेश्चंस किसी न किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछा हुआ है, इसलिए आप इस वीडियो को ध्यान से अंत तक देखते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, भारत की कितनी प्रतिशत आबादी कृषि कार्यों में संलग्न है? यानी कि भारत का कुल आबादी का कितना प्रतिशत आबादी कृषि पर आश्रित है? तो सही जवाब होगा सत्तर प्रतिशत, ऑप्शन नंबर बी। यानी कि भारत का कुल आबादी का सत्तर प्रतिशत व्यक्ति जो है कृषि कार्य पर निर्भर करते हैं। अगला देखिए, झूम क्या है? ये झूम जो है आपका एक खेती का प्रकार है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही जवाब होगा। झूम कृषि में क्या होता है कि पहले वृक्षों तथा वनस्पतियों को काट कर जला दिया जाता है और साफ की गई भूमि को पुराने उपकरणों जैसे कि लकड़ी के हलों आदि से जुताई करके बीज बो दिए जाते हैं। इसी को कहते हैं झूम खेती। अगला देखिए, इसी से संबंधित झूम विधि का व्यवहार किस राज्य में की जाती है? यानी कि झूम विधि से खेती किस राज्य में होता है? तो यह होगा आपका नागालैंड। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही जवाब होगा। और आपको बता दें कि नागालैंड में हॉर्नबिल त्यौहार मनाया जाता है, जिसे त्योहारों का त्यौहार कहा जाता है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर चार, इसी से संबंधित, नागालैंड के पर्वत लगातार बंजर होते जा रहे हैं, इसका प्रमुख कारण क्या है? नागालैंड का पर्वत जो है लगातार बंजर हो रहे हैं, इसके पीछे मुख्य कारण क्या है? तो यह होगा आपका झूम कृषि, ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिए, सोपान कृषि कहाँ की जाती है? सोपान कृषि जो है आपका कहाँ पर की जाती है? तो आप चित्र में देखिए, ये है पहाड़, और पहाड़ पर जो ये ढलान टाइप में जो खेती की जाती है ना, इसी को कहते हैं सोपान कृषि। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही जवाब होगा, सोपान कृषि जो है पहाड़ों के ढलान पर की जाती है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है कि कौन सी मृदा यानी कि कौन सी मिट्टी अपरदन की प्रक्रिया को तीव्र करता है? तो यह होगा आपका ढलान कृषि में, ऑप्शन नंबर डी। अगला देखिए बहुत इंपॉर्टेंट, बकरी किस देश का राष्ट्रीय पशु है? जैसा कि जानते हैं आप कि भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है? बाघ। उसी प्रकार बकरी जो है ये किस देश का राष्ट्रीय पशु है? तो ये होगा आपका पाकिस्तान का, ऑप्शन नंबर डी। और आपको बता दें कि बकरी को पाकिस्तान में मारखोर कहा जाता है, ठीक ना, मारखोर। अगला देखिए, भारत में बागानी कृषि के अंतर्गत उगाए जाने वाली मुख्य फसलें कौन-कौन सी है? तो बागानी कृषि के अंतर्गत उगाए जाने वाली मुख्य फसल जो है आपका चाय, रबर, नारियल और कहवा होगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन, उस कृषि को क्या कहा जाता है जिसमें कृषि और पशुपालन दोनों ही साथ साथ किए जाते हैं? तो देखिए यहाँ पे दो चीज हो रही है, कृषि और पशुपालन, तो क्या हो जाएगा? मिश्रित कृषि, कृषि। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर टेन, भारत में फसलों की बुआई के लिए शुद्ध क्षेत्रफल लगभग कितना है? तो फसलों की बुआई के लिए शुद्ध क्षेत्रफल जो है लगभग आपका चौदह करोड़ हेक्टेयर है, ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिए, कौन सी मिश्रित खेती की प्रमुख विशेषता है? इनमें से कौन सी जो है आपका मिश्रित खेती का प्रमुख विशेषता है? ये आपका होगा पशुपालन और खेती को एक साथ करना मिश्रित खेती का काम होगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर बारह, मृदा रहित कृषि को क्या कहा जाता है? मृदा रहित यानी कि मिट्टी रहित कृषि को क्या कहेंगे? इसे कहेंगे जल संवर्धन, ऑप्शन नंबर ए। और जल संवर्धन में जो है मिट्टी के बिना पौधों को उगाने की विधि जिसमें पानी के विलायक में खनिज पोषक तत्वों के समाधान का उपयोग किया जाता है, इसी को कहते हैं जल संवर्धन। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह, पेड़ों की कतारों के बीच में फसलें उगाने को क्या कहा जाता है? पेड़ के कतारों के बीच में जो फसल उगाया जाता है उसे किस नाम से जाना जाता है? उसे कहते हैं तोग्या प्रणाली, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही जवाब। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह, चलवासी कृषि किन राज्यों की पहाड़ी क्षेत्रों की प्रमुख समस्या है? चलवासी कृषि जो है ये आपका असम तथा बिहार का प्रमुख समस्या है, ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भारत में स्थानांतरण स्थानांतरी कृषि का स्थानीय नाम क्या है? भारत में स्थानांतरी कृषि का स्थानीय नाम जो है आपका आ, कुमारी, झूम, पेंडा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी ये सभी होगा। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह, समानांतर फसल का इनमें से कौन एक उदाहरण है? समानांतर फसल का उदाहरण इनमें से आपका गेहूं और सरसों होगा, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह, कृषि में युग्म पैदावार किसे कहते हैं? युग्म का मतलब क्या होता है? कंबाइंड, यानी कि दो चीज का मिला हुआ। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? एक ही साथ दो फसल को करना यह आपका युग्म पैदावार कहलाएगा कृषि के क्षेत्र में, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर अठारह, भारत में किस क्षेत्र में अत्यधिक असिंचित खेती की जाती है? तो ये आपका दक्कन के पठार में जो है सबसे ज्यादा असिंचित खेती की जाती है। अगला देखिए, भारत में सिंचित क्षेत्र क्षेत्र के सबसे अधिक भाग पर कौन सी खेती होती है? यानी कि सिंचित क्षेत्र में सबसे ज्यादा कौन सी खेती की जाती है? तब ये होगा आपका ईख, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर बीस, कृषि भूमि को किस रूप में परिभाषित किया जाता है? कृषि भूमि को जो है आपका कुल प्रतिभूमि प्लस बुआई की गई भूमि को परिभाषित किया जाता है। ये दोनों मिलकर को जो है आपका कृषि भूमि के नाम से जाना जाता है, कुल प्रतिभूमि और बुआई की गई भूमि। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, इनमें से किस राज्यों में से किसमें सिंचाई के अंतर्गत कुल कृषि क्षेत्र 2011 का अनुसार प्रतिशत सबसे ज्यादा है, यानी कि सिंचाई के मामले में कौन सा राज्य में सबसे ज्यादा जगह है, यह आपका प्रतिशत के मामले में पूछा गया है 2011 के अकॉर्डिंग, तो यह होगा आपका हरियाणा, ऑप्शन नंबर डी। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 22, भारत में कृषि को दुष्प्रभावित करने वाला मौसम का सबसे महत्वपूर्ण तत्व कौन है? कृषि को दुष्प्रभावित करने वाला मौसम का सबसे महत्वपूर्ण तत्व जो है आपका वृष्टि होगा, ऑप्शन नंबर डी, डी। वृष्टि का मतलब क्या होता है? वृष्टि का मतलब किसी काम का कुछ समय तक लगातार होना, जैसे कि यहाँ पर जो है कृषि के क्षेत्र में आपका होगा लगातार वर्षा होना, यह आपका जो है दुष्प्रभावित करने वाला मौसम का सबसे महत्वपूर्ण तत्व होगा, इसको क्या कहते हैं? वृष्टि, ऑप्शन नंबर डी। अगला देखिए, इनमें से इन राज्यों में से कौन भारत में ठेकेदारी कृषि को लागू करने में अग्रणी है, यानी कि कौन से राज्य में ठेकेदारी कृषि सबसे ज्यादा की जाती है? तो यह होगा आपका पंजाब, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 24, एक फसली कृषि की विशेषता क्या है? इनमें से फसली कृषि का विशेषता क्या है? यह होगा आपका व्यापारिक अन्न कृषि की, ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 25 आपके स्क्रीन पर आ चुका है, बागान कृषि इनमें से कौन सी फसलें पैदा करती है? बागान कृषि में जो है यहाँ पे आपका खाद्येतर फसलें पैदा होती है, option number B right answer. अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 26, रबी की फसलों को कब बोया जाता है? रबी की फसल को जो है अक्टूबर से नवंबर तक बोया जाता है। रबी की प्रमुख फसलें के नाम कभी-कभी पूछे जाते हैं, तो रबी के प्रमुख फसल में जौ, चना, मसूर, सरसों, मटर, तारामीरा और आलू, ये इतना ही देख लीजिए, इससे ज्यादा नहीं पूछा जाता है। और इसी से संबंधित देखिए क्वेश्चन पूछ लिया गया था डायरेक्ट कि इनमें से रबी की फसल कौन सी है। अगर मैंने आपको जो पीछे बताया अगर आपको याद होगा तो आसानी से कर लीजिएगा। रबी की फसल इनमें से मैंने आपको चना के बारे में बताया था, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए, खरीफ की फसल कब बोई जाती है? खरीफ की फसल जो है किस समय पर जो है बोई जाती है? तो ये आपका दक्षिणी पश्चिमी मानसून के प्रारंभ होने पर जो है खरीफ की फसल बोई जाती है, ऑप्शन ए यहाँ पे सही जवाब। कुछ खरीफ प्रमुख फसलें को आपको ध्यान रखना है, जैसे धान, धान क्या हो गया, चावल, मक्का, ज्वार, बाजरा, मूंग, मूंगफली, गन्ना, सोयाबीन, ये सभी जो है खरीफ फसलें के अंतर्गत आती है। अगला देखिए, इसी से संबंधित प्रश्न है, भारतवर्ष में खरीफ की फसल की कटाई वर्ष के किन महीनों में की जाती है? तो ये आपका होगा सितंबर से अक्टूबर के बीच में जो है खरीफ की फसल की कटाई होती है। भारत में सितंबर अक्टूबर में जो है दक्षिणी पश्चिमी मानसून प्रारंभ होता है और इसी समय खरीफ की, खरीफ की फसल की कटाई की जाती है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 30, भारत में जायद फसलों का कौन सा मौसम होता है? जायद फसलों का मौसम आपका अप्रैल और जून होता है, ऑप्शन नंबर सी। प्रमुख जायद फसल कौन कौन है? धान, बाजरा, जूट, कपास, तिलहन, खरबूजा, तरबूज, ककड़ी। तरबूज को आपको ध्यान रखना है, यह ज्यादा पूछा जाता है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर इसी से संबंधित है, जायद मौसम में उगाए जाने वाली फसल कौन है? अभी मैंने आपको क्या बोला, ध्यान रखने के लिए किसको? तरबूज को। ऑप्शन ए यहाँ पे सही जवाब होगा। जायद जो है ये आपका मौसम में उगाई जाने वाली फसल आपका तरबूज होगा, ऑप्शन ए। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर बत्तीस, हरित क्रांति का जनक जनक किसे कहा जाता है? ध्यान रहिए, मैंने आपके इंडिया के बारे में नहीं पूछा है, पूरे दुनिया में हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? तो इसका सही जवाब जो होगा नॉर्मन बोरलॉग है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही जवाब है, ठीक ना। हरित क्रांति का जनक पूरे दुनिया में नॉर्मन बोरलॉग को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी। और आप जो खोज रहे हैं वो अगला प्रश्न में है, अगला प्रश्न आपके सोच के अनुसार है, भारत में हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है? तो देखिए मैंने आपको पीछे बताया, पूरे दुनिया में हरित क्रांति का जनक नॉर्मन बोरलॉग को माना जाता है। यहां पर क्या है, इंडिया की बात हो रही है, तो इंडिया में हरित क्रांति का जनक जो है डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को माना जाता है। अगला देखिए, हरित क्रांति भारत की किस पंचवर्षीय योजना के दौरान आरंभ की गई थी? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि पंचवर्षीय योजना से संबंधित है। तो ये आपका तीसरी पंचवर्षीय योजना में जो है हरित क्रांति का शुभारंभ किया गया था हमारा प्यारा देश हिंदुस्तान में। अच्छा, तीसरी पंचवर्षीय योजना कब शुरू हुआ था? उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ छियासठ के बीच। अगला देखिए इसी से संबंधित क्वेश्चन, भारत में हरित क्रांति का एक और नाम क्या है? यानी कि हरित क्रांति का दूसरा नाम इंडिया में क्या है? तो यह है आपका बीज, उर्वरक और सिंचाई क्रांति जो है यह हरित क्रांति का दूसरा नाम है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 36, हरित क्रांति का मुख्य उद्देश्य इनमें से किसका उत्पादन बढ़ाना था? इनमें से किस चीज को बढ़ाने के लिए हरित क्रांति की शुरुआत की गई थी? तो यह होगा आपका खाद्यान्नों को बढ़ावा देने के लिए, ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 37, हरित क्रांति का संबंध किस फसल से है? हरित क्रांति का संबंध जो है आपका गेहूं से होगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही जवाब। अगला देखिए इसी से संबंधित हरित क्रांति का सबसे ज्यादा प्रभाव किसमें देखा गया था? सबसे ज्यादा हरित क्रांति का प्रभाव जो है गेहूं में देखा गया, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 39, हरित क्रांति सबसे अधिक सफल रही कहां पे? यानी कि किस जगह पर हरित क्रांति सबसे अधिक सफल रही? तो यह होगा आपका पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश में, option number B right answer. अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 40, द्वितीय हरित क्रांति का संबंध किससे है? द्वितीय हरित क्रांति का संबंध जो है आपका जैव प्रौद्योगिकी के प्रयोग से है, ऑप्शन नंबर डी। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 41, भारत में हरित क्रांति के अंतर्गत विकसित बीज वाली फसलों की उच्च पैदावार वाली किस्में को चयन करें। यानी कि भारत में हरित क्रांति के अंतर्गत जो है विकसित बीज जो होती है इनमें पैदावार होने वाली किस्मों का आपको चयन करना है। सबसे ज्यादा कहाँ पे, सबसे ज्यादा कौन होता है, उसके बाद कौन, यानी कि बढ़ते से घटते क्रम में। तो देखिए सबसे ज्यादा होगा चावल, उसके बाद गेहूं, उसके बाद ज्वार, बाजरा और अंत में होगा मक्का।
अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 42, हरित क्रांति में अधिक उपज देने के लिए इनमें से क्या आवश्यक है? अगर हरित क्रांति में सबसे ज्यादा उपज देना हो तो इनमें से क्या होना चाहिए? तो इनमें से आपका अधिक उर्वरक और अधिक पानी होनी चाहिए, ऑप्शन नंबर डी। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 43, खाद्य फसलों में इनमें से कौन कौन शामिल है? खाद्य फसलों में इनमें से कौन कौन शामिल हो सकते हैं? तो ये होगा आपका खाद्यान्न, दालें और खाद्य तिलहन, ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 44, वैश्विक खाद्यान्न उत्पादन में अधिकतम योगदान करने वाली तीन फसलें कौन कौन सी है? तो दुनिया में खाद्यान्न उत्पादन के मामले में अधिक अधिकतम योगदान करने वाली तीन फसलें आपका गेहूं, चावल और मक्का है, ऑप्शन नंबर डी। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 45 यानी कि 45 नंबर क्वेश्चन है आपका, भारत में फसलों के सकल क्षेत्रफल में से खाद्यान्नों का क्षेत्रफल कितना प्रतिशत है? तो ये आपका फसलों के सकल क्षेत्रफल में जो है आपका खाद्यान्नों का क्षेत्रफल आपका 60 से 70 प्रतिशत के बीच माना जाता है, ऑप्शन बी यहाँ पे सही जवाब होगा। अगला प्रश्न देखिए, कुल जनसंख्या को कृषि योग्य भूमि के क्षेत्रफल से विभाजित करने पर क्या मिलता है? तो कुल जनसंख्या को अगर कृषि योग्य भूमि के क्षेत्रफल से विभाजित करते हैं तो ये आपका कायिक घनत्व मिलेगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 47, कुल फसल प्रतिशत के रूप में भारत में खाद्यान्न का उत्पादन लगभग कितना है? तो ये आपका भारत में खाद्यान्न का उत्पादन जो है लगभग आपका 70 प्रतिशत है, ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 48, भारत में गेहूं का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन है? तो गेहूं के उत्पादन के मामले में भारत का सबसे बड़ा राज्य आपका उत्तर प्रदेश है, ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 49, भारत में गेहूं के तीन अधिकतम उत्पादक राज्यों का सही अवरोही क्रम क्या है? यानी कि सबसे ज्यादा किस राज्य में गेहूं होता है, दूसरे नंबर पर और तीसरे नंबर तक आपको बताना है। तो देखिए पीछे मैंने आपको बताया सबसे ज्यादा तो उत्तर प्रदेश में होता है, तो ये हो गया आपका एक नंबर। उसके बाद आपका पंजाब होगा और तीसरे नंबर पर हरियाणा, यानी कि उत्तर प्रदेश और पंजाब, उसके बाद हरियाणा में जो है सबसे ज्यादा गेहूं की उत्पादन की जाती है, ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 50, भारत में गेहूं की निम्न जातियों में से किसकी खेती की जाती है? जैसा कि आपको पता है कि दुनिया में कई प्रकार के किस्में किस्म की जो है गेहूं की उत्पादन की जाती है। भारत में कौन पॉपुलर है? भारत में ब्रेड प्रजाति की जो है गेहूं की उत्पादन की जाती है, यानी कि ब्रेड किस्म की, ठीक ना, इसलिए ना ब्रेड बिकता भी है, इसी के नाम पर रख दिया गया है, ठीक। आगे देखिए, उससे बढ़ आगे पहले आपको बता दें कि आप अगर आप हमारे साथ पहली बार जुड़े हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब तुरंत कर लीजिए। उसके बाद ध्यान रहे, इस बेल आइकन को क्लिक करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करके यहाँ पर रखिएगा, और बाकी बात आप इसको करना है तो कर दीजिए, वरना आपकी मर्जी। चलिए चलते हैं फिफ्टी पूर्णे के बाद अर्धशतक से आगे।
इनमें से वह राज्य कौन सा है जहां गेहूं की खेती नहीं होता है? इनमें से बताना है। ये चार ऑप्शन में से जो है तमिलनाडु में है आपका गेहूं की खेती नहीं की जाती है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर। अगला देखिए 52, गेहूं की अच्छी खेती के लिए इनमें से कौन सी परिस्थिति समुच्चय आवश्यक है? यहाँ पर आपको यह बताना है कि गेहूं की अच्छी खेती के लिए कौन सा इसमें जो है मैच खाता है। तो यहाँ पे आपका गेहूं की अच्छी खेती के लिए उच्च टेम्परेचर यानी कि हाई टेम्परेचर होना चाहिए और मिडिल रेन यानी कि मध्यम वर्षा होनी चाहिए। Option number C right answer. अगला देखिए 53, भारत में कौन सी खाद्य फसल अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है तथा अप्रैल में काटी जाती है? यानी कि इंडिया में जो है कौन सा फसल जो है अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है और अंत में अप्रैल में जाके काटी जाती है? तो ये होगा आपका गेहूं, ऑप्शन नंबर डी। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है कि 54 नंबर, कौन सी वर्ष के बाद यानी कि किस साल के बाद जो है गेहूं के उत्पादन में बहुत ज्यादा वृद्धि हुई? तो ये होगा आपका 1966, ऑप्शन नंबर डी। 1966 के बाद जो है गेहूं सबसे ज्यादा इंडिया में उत्पादन करना शुरू कर दिया गया। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 55, कल्याण सोना एक किस्म इनमें से किसकी है? कल्याण सोना ये आपका गेहूं की किस्म है, ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिए यूपी 308 यानी कि यूपी 308 एक किसकी प्रजाति है? तो ये आपका गेहूं की एक प्रजाति है यूपी 308, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 57 है, इनमें से कौन सा एक गेहूं की फसल का रोग है? कई बार पूछा गया है गेहूं में कौन सा रोग होता है, तो यही ऑप्शन मिलता है और ये जो आपको दिख रहा है तो रस्ट नामक रोग जो है गेहूं में होता है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 58, भारत में फसलों के कुल क्षेत्र में से अधिकतम किसकी खेती के लिए प्रयोग में आता है? कुल क्षेत्र में से अधिकतम खेती जो है आपका चावल की की जाती है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला देखिए भारत में अधिकतम कृषि योग घेरने वाली फसल कौन है? अधिकतम कृषि योग घेरने वाली फसल इंडिया में आपका चावल है, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए इसी से संबंधित उत्पादन की दृष्टि से भारत की प्रमुख खाद्य फसल क्या है? तो ये आपका क्या है? चावल सबसे ज्यादा इंडिया में होता है, ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिए 61, भारत में सर्वाधिक उपभोग यानी कि भारत में सबसे ज्यादा खाने में आने वाला प्रधान सामान्य अन्न कौन है? यानी कि खाने को उपयोग में लाने वाला सबसे ज्यादा किस अन्न का प्रयोग किया जाता है? तो यही है आपका राइस यानी कि चावल, ऑप्शन नंबर ए, बासमती चावल का नाम आपने सुना होगा। अगला देखिए 62, भारतीय चावल शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये आपका भारतीय चावल शोध संस्थान जो है कटक में है। कटक कहाँ है? ओडिशा में है। लेकिन आपको ध्यान रखना है भारतीय चावल शोध संस्थान का हेडक्वार्टर भले ही कटक में है, लेकिन चावल का कटोरा इंडिया का छत्तीसगढ़ को कहा जाता है, लेकिन ये कटक जो है आपका उड़ीसा में है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 63, भारतवर्ष में चावल की खेती उन क्षेत्रों में होती है जहां पर वर्षा कितना सेंटीमीटर से अधिक होती है? तो चावल की खेती उन क्षेत्रों में होती है जहां पर 100 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है। Option number D right answer. अगला देखिए 64 नंबर, चावल की खेती के लिए आदर्श जलवायु परिस्थितियां इनमें से कौन है? चावल की खेती के लिए जो है आपका जलवायु इनमें से आपका 100 सेंटीमीटर से ऊपर वर्षा और 25 डिग्री सेल्सियस से ऊपर टेम्परेचर होना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिए पैंसठ नंबर, आई आर ट्वेंटी किस चीज की अधिक पैदावार देने वाली किस्म है? यानी कि ये आई आर ट्वेंटी जो है ये एक प्रकार की किस्म है, किसका है? ये आपका चावल का एक प्रकार का किस्म है। ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिए question number sixty six, I R twenty और रत्ना ये दो प्रमुख किस्म किसकी है? तो अभी अभी आपको बताया चावल, लेकिन ऑप्शन में चावल तो है ही नहीं। आई आर ट्वेंटी के बारे में मैंने आपको पीछे में अभी तुरंत बताया ना कि चावल का एक किस्म है, तो ये आप ध्यान लगाइए कि चावल किससे बनता है, धान से। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे आंसर कर दीजिए ना, क्या टेंशन है। आई आर ट्वेंटी और रत्ना जो है आपका धान की प्रमुख किस्म में से एक है, ऑप्शन नंबर डी। अगला देखिए सिक्सटी सेवन नंबर, रंजीत सब वन एवं बहादुर सब वन ये जो है आपका क्या है? रंजीत सब वन और बहादुर सब वन आपका धान की दो नई किस्में हैं, ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिए 68 नंबर, कौन सी चावल की किस्म इनमें से नहीं है? देखिए यहाँ पे आपको जया, हंसा, पद्मा ये सभी आपने नाम सुना होगा, ये सभी जो है चावल की किस्म है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही जवाब होगा, क्योंकि प्रश्न में पूछा गया था कि चावल की किस्म कौन नहीं है, तो ज्वाला जो है आपका चावल की किस्म नहीं है, ज्वाला जो है मिर्च का किस्म है। अगला देखिए 69, भारत में इनमें से कौन सा राज्य चावल का सबसे बड़ा उत्पादक है? चावल सबसे ज्यादा जो है आपका पश्चिम बंगाल में होता है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला देखिए इसी से संबंधित, देश का आधे से अधिक उत्पादिन, उत्पादित चावल जिन चार राज्यों से प्राप्त होता है वह कौन है? यानी कि सबसे ज्यादा कौन से राज्य में चावल होता है, दूसरे, तीसरे, चौथे नंबर तक आपको बताना है। तो सबसे ज्यादा तो आपने अभी पढ़ा पिछले स्लाइड में कि पश्चिम बंगाल में सबसे ज्यादा चावल होता है, उसके बाद उत्तर प्रदेश होगा, उसके बाद पंजाब और उसके बाद आंध्र प्रदेश होगा। अगला देखिए, किस राज्य को देश का धान का कटोरा कहा जाता है? अभी अभी मैंने आपको बताया ना, धान का कटोरा किसे कहते हैं? छत्तीसगढ़ को कहते हैं। लेकिन चावल अनुसंधान केंद्र है यहाँ पे आपका कहाँ? चावल अनुसंधान केंद्र जो है आपका कटक में है, लेकिन कटक है कहाँ? उड़ीसा में। लेकिन धान का कटोरा छत्तीसगढ़ को कहते हैं। अगला देखिए, इनमें से किस क्षेत्र को भारत का चावल का कटोरा कहा जाता है? देखिए अभी पीछे मैंने आपको राज्य बताया है तो छत्तीसगढ़ को होगा, लेकिन यहाँ पे क्षेत्र पूछा गया है। भारत का चावल का कटोरा जो है आपका कृष्णा गोदावरी डेल्टा के क्षेत्र को कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी।
अगला देखिए, एजोला किस लिए मृदा उर्वरता को बढ़ाता है? यानी कि एजोला जो है आपका किसके लिए मिट्टी के उर्वरता को बढ़ाता है? तो ये होगा आपका चावल की खेती के लिए। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर कर दीजिए। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 74, बासमती चावल काफी पॉपुलर है, इसके दाने यानी कि बासमती चावल के दाने पकाने पर लंबे हो जाते हैं, क्योंकि उसमें क्या पाया जाता है जिसके कारण बासमती चावल के दाने जो है पकाने पर लंबे हो जाते हैं? तो उसमें जो है एमाइलोज पाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 75, बासमती चावल की रोपाई हेतु उपयुक्त बीज दर इनमें से क्या है? बासमती चावल की रोपाई के लिए आपका 15 से 20 किलोग्राम हेक्टेयर जो है आपका उपयुक्त है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर। अगला देखिए, धान के लिए सामान्यतः प्रयोग होने वाला खरपतवार नाशक इनमें से कौन है? धान के लिए प्रयोग होने वाला खरपतवार आपका ये आपका 24 डी यानी कि 24 डी होगा। ऑप्शन नंबर सी ये आपका एक किस्म है। अगला देखिए 77 नंबर, मक्के की खेती किसमें की जा सकती है? मतलब किस समय में मक्के की खेती की जा सकती है? तो ये होगा आपका वर्षा भर में जो है आपका मक्के की खेती की जा सकती है, ऑप्शन नंबर डी। अगला देखिए, शक्तिमान फर्स्ट और शक्तिमान द्वितीय अनुवांशिक परिवर्तित फसलें हैं, ये किसकी है? यानी कि किसका किस्म है शक्तिमान फर्स्ट और शक्तिमान द्वितीय? ये आपका मक्का की किस्म है, ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 79, चाय की खेती कहां पर होती है? देखिए इससे कई क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो वो मैं आपको बारी बारी से करा देता हूं। चाय की खेती जो है आपका पहाड़ी ढाल पर किया जाता है, ऑप्शन नंबर डी। अगला देखिए इसी से संबंधित प्रश्न है, किस राज्य में सबसे ज्यादा चाय के बागान है? या फिर इस तरह से प्रश्न पूछा, पूछ लेगा कि चाय का बगीचा किसे कहा जाता है, तो कुछ भी पूछे सबका आंसर राज्य के बारे में पूछे तब होगा Assam. Option number A right answer हो जाएगा। लेकिन अगर आपसे शहर के मामले में पूछे ना तो ध्यान रखिएगा, अगर आपसे इस तरह से पूछे कि किस शहर को चाय का बगीचा कहा जाता है, किस शहर में सबसे ज्यादा चाय का उत्पादन होता है, तब आपको आंसर करना है दार्जिलिंग, ऑप्शन नंबर सी। राज्य के बारे में पूछे तब होगा आपका असम, और शहर के बारे में पूछे तो आपका होगा दार्जिलिंग। बेसिकली दार्जिलिंग जो है असम में है ही नहीं, इसलिए कंफ्यूज हो जाते हैं स्टूडेंट। दार्जिलिंग जो है आपका पश्चिम बंगाल राज्य में है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 82, दक्षिण भारत में सर्वाधिक चाय उत्पादित करने वाला राज्य कौन है? ये तो ऑल इंडिया की मैंने आपको पीछे बताया कि असम में सबसे ज्यादा चाय उत्पादन होता है और शहर के मामले में दार्जिलिंग है, लेकिन साउथ इंडिया में सबसे ज्यादा चाय उत्पादन किस राज्य में होता है? तब आपका होगा तमिलनाडु, ऑप्शन नंबर डी।
अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 83, किस भारतीय राज्य को चाय का उत्पादक राज्य नहीं माना जाता है? नहीं की बात हुई है तो यहाँ पे आपका छत्तीसगढ़ में जो है चाय नहीं होता है, ऑप्शन नंबर डी। अगला देखिए बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इनमें से किसकी खेती में काट छांट अनिवार्य अंग होती है? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये क्या चीज की खेती है, चाय की खेती है। इसमें काटना छांटना अनिवार्य माना जाता है और करना ही पड़ेगा आपको अगर चाय की खेती करनी है तो। अगला देखिए 85 नंबर, कॉफी, कॉफी को जो है कहवा कहा जाता है। ये आपका कौन सी एक झाड़ी होती है? कॉफी जो है ये आपका ये कौन सी झाड़ी होती है जिसे कहवा कहते हैं? तो ये आपका उष्णकटिबंधीय झाड़ी होता है। कौन सा झाड़ी? उष्णकटिबंधीय झाड़ी, ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिए 86 नंबर, अंग्रेजों द्वारा सबसे पहले कहवा जिसे आप कॉफी कहते हैं, कॉफी के बगान अंग्रेजों द्वारा सबसे पहले कहां पर लगाए गए थे? तो ये होगा आपका चिकमंगल, चिकमंगलूर जनपद में, चिकमंगलूर, चिकमंगलूर। आप डायरेक्ट पूछ लेगा कि चिकमंगलूर है कहाँ, तो देखिए आपने बेंगलुरु का नाम सुना होगा, बेंगलुरु का एक शहर है, बेंगलुरु जो है कर्नाटक की राजधानी है, कर्नाटक में बेंगलुरु है, मंगलुरु है, तो वहीं पे आप ध्यान रख लीजिएगा कि चिक-, चिकमंगलूर जो है वहीं का एक हिल स्टेशन है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी सही जवाब होगा, चिकमंगलूर जनपद में अंग्रेजों द्वारा सबसे पहले कॉफी का बगान लगाए गए थे। अगला देखिए, भारत में उगाई जाने वाली अधिकतर कॉफी की किस्में इनमें से कौन है? तो भारत में उगाई जाने वाली अधिकतर कॉफी की किस्म आपका अरेबिका है, ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 88, रोबस्टा एक प्रकार का क्या है जो अफ्रीका में उत्पन्न होता है? रोबस्टा एक प्रकार का कॉफी है, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए 89 नंबर, भारत में कॉफी का अधिकतम उत्पादन करने वाला राज्य कौन है? इंडिया में सबसे ज्यादा कॉफी का उत्पादन किस राज्य में होता है? Karnataka, option number A. अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 90, भारत में कौन सा राज्य देश का 70% से अधिक कॉफी अकेले पैदा करता है? इंडिया का इकलौता उस राज्य का क्या नाम है जो 70% से अधिक कॉफी अकेले पैदा करता है? वो है आपका कर्नाटक। अगला देखिए 91 नंबर, इनमें से किस जिले में कॉफी का अधिक उत्पादन होता है? यहाँ पे जिले की बात हो रही है, डिस्ट्रिक्ट की, तो कॉफी के उत्पादन के मामले में डिस्ट्रिक्ट आपका कुर्ग है, ऑप्शन नंबर ए। और ये कुर्ग डिस्ट्रिक्ट है कहाँ? कर्नाटक में ही है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 92, जूट सबसे अधिक कहाँ होती है? जूट सबसे ज्यादा बंगाल का डेल्टाई क्षेत्र में होता है, ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिए 93 नंबर, जूट उत्पादन में सबसे प्रचुर प्रदेश कौन सा है? सबसे ज्यादा किस राज्य में जूट उत्पादन होता है? ये होता है आपका पश्चिम बंगाल, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए 94 नंबर, भारत का सर्वाधिक पटसन राज्य कौन है? तो देखिए यहाँ पे जूट पीछे मैंने बताया था, मैं आपको दूसरा नाम बताना चाहता हूं कि जूट का दूसरा नाम जो है पटसन होता है, और ये आपका कौन है? पश्चिम बंगाल है। पीछे भी यही क्वेश्चन था, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन में घुमा के पूछ लेता है, जूट ना दे करके पटसन दे देगा, तो कंफ्यूज मत होना है। पटसन और जूट एक ही है, जैसा कि आप चित्र में भी देख सकते हैं, और इसका उत्पादन के मामले में वेस्ट बंगाल सबसे आगे पर है। अगला देखिए, रेशे वाली फसलें कौन सी है? रेशे वाली फसलें इनमें से ऑप्शन में से आपका चयन करना होगा, तो ये होगा आपका रेशे वाली फसल कपास, सनई, पटसन और मेस्टा है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 96, बीटी बीज का संबंध इनमें से किससे है? बीटी बीज का संबंध आपका कपास से है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए 97 नंबर, भारत में जेनेटिक रूप से परिवर्तित किस फसल को व्यापारिक उत्पादन के लिए अनुशासित किया गया है? जेनेटिक रूप से परिवर्तित फसल जो है आपका ये बीटी कॉटन है और ये व्यापारिक उत्पादन के लिए अनुशासित किया गया है। Option number C BT cotton. अगला देखिए 98 नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, विश्व की सर्वोत्तम कपास की किस्म को क्या कहते हैं? सबसे ज्यादा कपास जो है दुनिया की, इसको किस नाम से जाना जाता है? तो इसे कहते हैं sea island, option number A. अगला देखिए 99 नंबर, कौन सी दशाएं कपास की कृषि के लिए अनुकूल है? तो कपास की कृषि के लिए इनमें से कौन अनुकूल है? गर्म, आर्द्र तथा दीर्घ ग्रीष्मकाल जो है आपका कपास के लिए अच्छा माना जाता है, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 100, भारत का सबसे बड़ा कपास उत्पादक राज्य कौन है? यानी कि इंडिया में सबसे ज्यादा किस राज्य में कपास उत्पादन होता है? तो यह है आपका महाराष्ट्र, ऑप्शन नंबर बी। इसी के साथ जो है आपका 100 क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुका है। अब एक प्रश्न मैंने आपके लिए बहुत आसान सा रख दिया है। प्रश्न है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन है? इस प्रश्न का सही जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। वीडियो के अंत में वही कहूंगा कि वीडियो अच्छी लगी हो तो आप समझ सकते हैं क्या करना चाहिए, लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। और चैनल पर नए हो तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें। उसके बाद इस बेल आइकन को क्लिक करने के बाद ध्यान रहे ये ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को क्लिक करके रखना है, ताकि हर छोटी बड़ी क्वेश्चन से रिलेटेड वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।